BPO is also a part of outsourcing, जैसे इसका नाम ही है Business Process Outsourcing. देखो आउटसोर्सिंग का मतलब क्या होता है, अपना काम किसी और को देना, उसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, आउटसोर्सिंग बोलते हैं, नथिंग एल्स। तो अब हम अपना काम किसी और को देते हैं, उसमें भी अलग अलग टाइप्स होते हैं, जैसे बीपीओ होता है, केपीओ होता है, एलपीओ होता है। तो मेरा सजेशन ये है कि इसको देखने से पहले एक बार आप बीपीओ और केपीओ के डिस्टिंग्विश का एक बार वीडियो देख लीजिए, अपने आप सब आपको समझ में आ जाएगा। तो फिलहाल हम लोग इस पार्ट पे आते हैं। देखिए, जब हम लोग अपना कोई काम किसी और को देते हैं, वो भी किस टाइप का काम, वह काम जहाँ पे कोई खास एक्सपर्टाइज प्रोफेशनल स्किल की ज़रूरत नहीं है, बल्कि किसी की ज़रूरत है, खाली कम्युनिकेशन स्किल की ज़रूरत है, उस टाइप के बिजनेस को हम बोलते हैं बीपीओ। खास करके आप नीचे देख लेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा। खास करके कॉल कॉल सेंटर जिसको हम कस्टमर केयर्स बोलते हैं, वह बीपीओ के दायरे में आते हैं। रीज़न is there क्योंकि वहाँ पे कोई भी खास स्किल, टैलेंट या नॉलेज की ज़रूरत नहीं होती है, खाली कम्युनिकेशन, आपकी कम्युनिकेशन स्किल है, बस उतने से काम हो जाता है। आपको रटी रटाई स्क्रिप्ट होती है, कोई भी कॉल करेगा आपको वही बोलना है, good morning sir, good evening sir, good night, good bye, जो भी है, मरो जियो, जो भी है, रटी रटाई स्क्रिप्ट है, आपको वही बोलना है, have a nice day, whatever is there, आपको वही बोलना है। आपको कोई बहुत ज़्यादा expert account, science, physics, geography का कोई भी नॉलेज होना खास कर ज़रूरी नहीं होता है। खाली कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है, आपको रटी रटाई स्क्रिप्ट दी हुई है, आपको उतना ही बकबक करना है और अपना काम देखना है, मैटर ख़त्म। तो इन शॉर्ट कहने का मुद्दा इतना सा है कि बीपीओ के अंदर में कोई बहुत खास एक्सपर्टाइज की ज़रूरत नहीं होती है, खाली कम्युनिकेशन स्किल हुआ तो भी चलेगा। इसके लिए कोई बहुत हाई लेवल फोकस नहीं होता, इसमें बहुत लोअर लेवल फोकस होता है। अपार्ट फ्रॉम this also यहाँ पे टैलेंट की बात किया जाए तो टैलेंट में अगेन वापस से वही काउंटिंग होता है, आपका मेन कम्युनिकेशन स्किल काउंट होता है। आप देखेंगे यहाँ पे BPO is a type of outsourcing that involve the contracting of the operation and responsibilities of specific business process to the third party service provider. मतलब जो हम अपना काम किसी और को दे देते हैं थर्ड पार्टी को, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, Business Process Outsourcing. अरे तो सिंपल है, तो आउटसोर्सिंग का ही मीनिंग है। फिलहाल Business Process Outsourcing refers to the outsourcing of peripheral activities of the organization. Peripheral मतलब जो नॉन, नॉन प्राइमरी, मतलब जो अदर एक्टिविटीज है जो बहुत ज़्यादा प्राइमरी बिजनेस के लिए नहीं है। Peripheral activities of the organization to the external organization, external मतलब बाहर की कंपनी को, to minimize the cost and increase the efficiency. हम बाहर की कंपनी को देते हैं ताकि हमारा कॉस्ट क्या हो, कम हो, और हमारी एफिशिएंसी क्या हो, ज़्यादा हो। For example customer care center for various bank, आप देख सकते हैं फ़ोन के भी कस्टमर केयर सेंटर होते हैं, वोडाफोन का, रिलायंस का, टाटा का, सबका कस्टमर केयर सेंटर होता है जहाँ पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं आपके प्रॉब्लम्स के रिलेटेड। तो इस तरीके से सिंपल अगर मैं बात करूँ, एकदम सीधी सादी बात करूँ, तो Business Process Outsourcing के अंदर एक कंपनी दूसरी कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट देती है थर्ड पार्टी को, एक्सटर्नल कंपनी को काम करने का। अब काम करने का तो सारा काम अगर दूसरे को दिया तो आउटसोर्सिंग होता है। तो उसके अंदर अब बीपीओ क्या होता है, बीपीओ में पेरिफेरल एक्टिविटीज, पेरिफेरल एक्टिविटीज मतलब नॉन प्राइमरी एक्टिविटीज दी जाती है जहाँ पे कोई खास इन्फॉर्मेशन और नॉलेज की ज़रूरत नहीं होती है, खाली कम्युनिकेशन स्किल से काम चल जाता है, लाइक your Call centre.
I hope everybody have enjoyed and learned many things from the video, and if there is any confusion or doubt, ask in the comment, and if there is any suggestion and guidance, put in the comment. I will apply from the next video. Thank you very much to all of you for watching the video.